जय हिंद प्यारे दोस्तों, मैं प्रकाश अवस्थी कानपुर वाला। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि मैं आपको पढ़ा रहा हूं SSC CHSL के 2022 वाले क्वेश्चन। कहीं ना कहीं हमारे कई सारे टॉपिक हो गए, एक प्लेलिस्ट यूट्यूब में प्रॉपर आपको दे दिया गया है जो कि पिनाकल एसएससी की किताब से पढ़ा रहे हैं, जिसका कोर्स प्रॉपर वे में प्रकाश अवस्थी ऐप में चलता है। प्यारे दोस्तों, SSC CHSL 2022 के सारे क्वेश्चन आपको यूट्यूब में भी मिल जाएंगे, प्रॉपर प्लेलिस्ट को आप पढ़िए। तो आज के सेशन में आप पढ़िए Simple Interest को और बताइएगा कैसा लगा लास्ट में कमेंट करके। डेली बेसिस पे हम आपको पूरा का पूरा वीडियो प्रोवाइड कर रहे हैं। साथ ही साथ याद रखना, करंट अफेयर के लिए हमारे TELEGRAM ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। धन्यवाद। क्वेश्चन नंबर 37, प्यारे दोस्तों बहुत अच्छे से सीखेंगे, वैरायटी ऑफ द क्वेश्चन पहले करा चुके हैं, ठीक है, उसके आगे का सेशन है। कहता है विनोद के पास 10,000 थे, उसने इसका कुछ भाग 8% साधारण ब्याज दर पर और शेष भाग 10% पर उधार लिया। यदि एक वर्ष में उसे ब्याज के रूप में इतना प्राप्त हुआ, 8% में दी गई राशि। देखो इसका ये क्वेश्चन आसान है, तो मिक्स एंड एलिगेशन से लगा सकते हैं। सेम पैटर्न का भी दूसरा क्वेश्चन है, इसके बाद पहले हम वही कराएंगे। दोनों को आपको हम बेहतर सिखाने की कोशिश करें। पहले मिक्स एंड एलिगेशन देखो भाई, आठ परसेंट, आठ परसेंट से उधार दिया और 10% से दिया और 880 रुपए लाभ प्राप्त हुआ, वो भी एक साल में। तो 880 अपॉन 10,000 इंटू हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो, बाकी इसको भाग दोगे तो 8.8% आ जाएगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मिक्स एंड एलिगेशन आप अच्छे जानते हो, इससे ये गया 1.2 आएगा, इससे ये जाएगा तो ये 0.8 आएगा। इनका रेशियो ले लो, थ्री इज टू टू आ जाएगा, 3 और 2 इसका रेशियो आ जाएगा। ध्यान देना, 3 2 होता है 5, यही 5 यूनिट की वैल्यू, 5 यूनिट की वैल्यू 10,000, एक यूनिट की वैल्यू 2,000 होगी। तो हमसे क्या आ गया, यदि एक वर्ष में इतना, तो 8% पर उधार दी गई राशि 3 में 2000 का गुणा कर दीजिए तो कहीं ना कहीं 6000 आंसर आएगा।
Six thousand is the right answer. लेकिन देखा यह जाए कि chsl में आया क्वेश्चन, अगर मैं इसका लेवल बढ़ाना चाहूं, 890 की जगह कुछ और ऐसी वैल्यू सेट करूं और प्रिंसिपल कुछ ऐसा सेट करूं कि ये कैलकुलेटिव बन जाए। हम आपको आज इसी पैटर्न के कैलकुलेटिव क्वेश्चन करने के तरीके को समझाते हैं। ध्यान देना मेरे दोस्त, ध्यान देना। मेरे पिताजी के पास मान लो दस हजार रुपए की संपत्ति है और दो बेटों को बंटवारा करना है, भैया बांटना है। मुझे आठ परसेंट के हिसाब से पैसा दिया गया और भाई को आठ परसेंट नहीं, पिताजी वाली कहानी। कुल मिलाकर ये समझो दस हजार रुपए एक पैसा है, दो बैंकों में पैसा जमा करना है। पहली बैंक आठ परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट देती है, दूसरी दस परसेंट, तो आठ के साथ साथ दो परसेंट एक्स्ट्रा देती है। ये बात यहां दिमाग में रख लो। टोटल पैसा दस हजार है, दो बैंकों में जमा करना है। पहली बैंक आठ परसेंट और दूसरी आठ तो देगी देगी, दो एक्स्ट्रा देती है, यानी दस परसेंट देती है। एक साल के बाद ओवरऑल ब्याज देखा गया आठ सौ अस्सी रुपए। अगर मैं पूरा पैसा आठ परसेंट पे ही लगा देता, आठ परसेंट पे ही, आठ परसेंट पे अगर मैं पूरा पैसा लगाता दस हजार, तो मुझे आठ सौ ही ब्याज मिलता, यानी अस्सी रुपए मुझे एक्स्ट्रा मिला, वो भी इस दो परसेंट के हिसाब से। यानी दो परसेंट की वैल्यू अस्सी है, यहां हंड्रेड परसेंट निकालोगे तो पचास का इधर गुणा पचास का उधर, आठ पांच चालीस, यानी चार हजार हो गया। यानी जो इधर वाला पैसा दिया गया वो चार हजार दिया गया और इधर पैसा दिया गया छह हजार। तो यहां पर आप मिक्सड एलिगेशन सीखे थे, इसको सीखो। सेम प्रोसेस परसेंटेज में कई जगह लगेगा, भविष्य में प्रॉफिट लॉस में लगेगा, ठीक है, और आज Simple Interest में लगा ही रहे हैं। इसी का दूसरा क्वेश्चन सेम समझाते हैं, बेहतर लगेगा मेरे भाई, ठीक है। थर्टी सेवन के बाद ज्यादा आसी पास है, समझा देते हैं।
ये क्वेश्चन SSC CGL 18/4/2022 का, ठीक है। 37 के बाद पहले हम ये सिखा रहे हैं, इसको सीख लो तो आपको आज खुशी मिलेगी। देखो मिक्सचर एलिगेशन से नहीं कर रहा हूं मैं, सीधे आपको यही मेथड सिखाऊंगा कि 17,200 रुपए है, दो भागों में दो साल के लिए विभाजित करना है, एक में 8% दूसरे में 10%, 8 के साथ समथिंग दो ज्यादा, 2% ज्यादा, सेम चीज हो गई। लेकिन यहां हमसे आगे बोलता है साधारण ब्याज पर उधार दी गई दो वर्ष के बाद, यहां दो वर्ष, वहां एक था, 3008 रुपए प्राप्त होते। तो यहां समझो दो वर्ष में अगर 3008 प्राप्त होते हैं तो साधारण ब्याज प्रत्येक वर्ष समान होता है, दो से भाग दे दो, यानी 1504 रुपए एक साल में आपको ब्याज में मिलेगा। देखा जाए ये 2% आपको एक्स्ट्रा मिल रहा है, ये 2% आपको एक्स्ट्रा मिल रहा है, बात को समझो। तो हम क्या करेंगे मेरे दोस्त, 8% इसका निकालो, 8% इसका, तो बात ही है कि दोनों का 8% कॉमन है, तो इसका 8% निकाल दो, आठ दूनी सोलह हासिल एक, और आठ छप्पन एक सत्तावन, पांच आठ पांच तेरह, तेरह सौ छिहत्तर, चौदह में से छह गया आठ आया, नौ में से सात दो आया, एक सौ अट्ठाईस रुपए एक्स्ट्रा मिले। और यही 2% बराबर 128 के 1% की वैल्यू 64 हो जाएगी, यानी 1% is equal to 64, 100% is equal to 6400। यानी दोस्तों देखा यह जाए कि 6400 रुपए आपको इधर वाले मिलेगा, ये वैल्यू इधर घटाओगे तो 10,800 रुपए 8% वाले में। तो ये बेहतरीन सॉल्यूशन है इसका, 10,800 is the right answer. उम्मीद है ये सॉल्यूशन पसंद आया होगा। एक बार फिर से बताएंगे, मोटा मोटा समझो, 17,200 की राशि है तो दो भागों में दो साल के लिए जमा करना है। पहली बैंक में 8%, दूसरी में 10%, यानी 8% तो मिलेगा प्लस 2% एक्स्ट्रा मिलेगा। देखा जाए दो साल में ब्याज 3008 रुपए, तो एक साल में कितना, 1504 रुपए। अब दोनों में आठ आठ कॉमन है तो इसका 8% निकालो, तेरह छिहत्तर कम एक सौ अट्ठाईस, यानी 2% बराबर 128, तो 1% बराबर 6400। तो इधर वाले में हमने 6400 जमा किया, तो ये 6400 इसमें घटा दोगे 10,800। तो हमसे कहता 8% प्रति वर्ष की दर से उधार दिया गया धन कितना होगा, 10,800 is the right answer of this question. उम्मीद है यह सॉल्यूशन आपको समझ में आया होगा। दोस्तों अब हम बात करते हैं प्यारे दोस्तों 37 के बाद 38 नंबर क्वेश्चन। जी हाँ, वो अच्छा क्वेश्चन था तो हमने कहा लगे हाथ करा देते हैं जिससे आप सीखो। एक निश्चित राशि तीन वर्षों के 10% की दर से वार्षिक रूप से संयोजित चक्रवृद्धि ब्याज साधारण ब्याज के बीच का अंतर। अब देखो ये क्वेश्चन क्या है, C I minus S I का है, जो कि यहां पर आया है, C I minus S I का है जो कि यहां पर लिख दिया गया। कोई बड़ा इशू नहीं है मेरे दोस्त। मान लो वह राशि दस परसेंट है ना, तो हम आपको बेहतरीन बताते हैं। देखो रेट हमें टेन परसेंट दिया गया यानी वन बाई टेन हो गया। प्रिंसिपल लेट करो तो यहां तीन बरस लिखा है तो दस का क्यूब हजार रुपए प्रिंसिपल ले लो। ये हमने लेट किया है, हमारा प्रिंसिपल हजार रुपए, हजार रुपए का दस परसेंट निकालोगे तो सौ होगा, सौ का दस परसेंट दस, दस का दस परसेंट एक, तीन साल यानी three is to three is to one होगा। दोस्तों देखा ये जाए कि ये जो चीज होती है ये थर्टी वन यूनिट होती है, थर्टी वन यूनिट की वैल्यू है, थर्टी वन यूनिट की वैल्यू नाइंटी थ्री के बराबर, क्योंकि इसका डिफरेंस है thirty one is equal to ninety three के, और इसका थ्री टाइम्स है, थर्टी वन का थ्री टाइम्स नाइंटी थ्री होगा, थर्टी वन का थ्री टाइम्स नाइंटी थ्री होगा। तो कहीं ना कहीं हमें प्रिंसिपल का निकालना है, हजार का भी थ्री टाइम्स निकालोगे तो थ्री थाउजेंड होगा, यानी right answer of this question three thousand होगा। तो इन चीजों को बेहतर सीखिए, ठीक है। ये क्वेश्चन आपने कंपाउंड इंटरेस्ट में हमसे सीख लिया होगा। देखो एक चीज याद रखो, अगर मान लो आपको बेसिक नहीं आता तो आप ही के कोर्स में Simple Interest youth SSC का टाइप वाइज पढ़ा हुआ है, कंपाउंड इंटरेस्ट भी पढ़ा हुआ है, यानी अर्थमेटिक आप उससे टाइप वाइज सीख सकते हो। बाकी जैसी आपकी श्रद्धा, प्रैक्टिस कीजिए, बाकी तो हम करा ही रहे हैं लेटेस्ट क्वेश्चन की प्रैक्टिस। दोस्तों यहां पर आपको ध्यान देना पड़ेगा, करने को तो हम इसको शॉर्टकट लाएं सोचें पर नहीं बनेगा। साधारण ब्याज पे एक निश्चित राशि छह वर्षों में इतना हो जाती है, यानी सिक्स ईयर में ऐसा क्वेश्चन रिपीट होगा, ये फिक्स है, five nine two double zero हो जाता है, और टेन ईयर में वही पैसा सेवन टू ट्रिपल जीरो होता है। हम यहां रेट नहीं निकाल सकते जैसे कि हम सीआई में रेट निकाल लेते थे, वो नहीं हो पाएगा। तो देखा ये जाए और फिर दो परसेंट अधिक करना है, तो यहां का जो डिफरेंस है वो चार बरस का है, फोर ईयर का। घटाओ दो जीरो ऐसे, दस में से दो गया आठ आएगा और ग्यारह में से नौ गया तीन आएगा।
ग्यारह में से नौ गया दो आता है, बहुत अच्छे। और ये बारह हजार आठ सौ चार बरस में आएगा। अगर मैं देखा ये जाए, अगर मैं इसमें इंटू देखूं तो बत्तीस सौ का हो रहा है, तो छह बरस में कितना होगा, बत्तीस सौ का इसमें गुणा करो, दो जीरो ऐसे, छह दूनी बारह, अठारह एक उन्नीस, यानी यहां पर कोई प्रिंसिपल होगा और इसमें उन्नीस हजार दो सौ रुपए इसमें जोड़ोगे प्रिंसिपल में तो फिफ्टी नाइन थाउजेंड टू हंड्रेड होगा। यानी इसमें ये जोड़ने से ये आया, तो ये कम कर दो तो कहीं ना कहीं चालीस हजार प्रिंसिपल क्या हो गया, चालीस हजार हो गया। अब एक साल का ब्याज निकाल लो, एक साल में ब्याज बत्तीस सौ मिलता है तो रेट अब यहां से निकल आएगा चालीस हजार का आठ चौक बत्तीस, यानी रेट ऑफ Interest आपको आठ परसेंट मिल गया। रेट ऑफ Interest आठ परसेंट मिल गया, दो परसेंट अधिक बोला गया, तो अब जो नया रेट ऑफ Interest है वो टेन परसेंट हो गया। हमसे कहता है कि यह राशि छिहत्तर हजार हो जाए, यानी छत्तीस हजार आपको ब्याज में चाहिए। भाई प्रिंसिपल चालीस हजार है और उसको छत्तीस हजार बनाना है, तो आपको चालीस, ए, छत, प्रिंसिपल चालीस हजार है, छिहत्तर हजार बनाना है, यानी थर्टी सिक्स थाउजेंड आपको Interest चाहिए, तो नौ साल लग जाएगा। भाई एक साल में दस परसेंट, नौ साल में नब्बे परसेंट, तो चालीस हजार का नब्बे परसेंट ही छत्तीस हजार होता है। फिर भी आत्मा ना माने तो छत्तीस हजार आपको ब्याज में चाहिए, और ये पैसा किससे चाहिए, चालीस हजार से चाहिए। रेट दस परसेंट है, हमको टाइम डिसाइड करना है। दो जीरो दो जीरो एक दो तीन एक दो तीन, चार से भाग दो, नौ बरस आएगा, नाइन बरस। Nine year is the right answer of this. एक अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, ऐसे क्वेश्चनों को हमें सीखना चाहिए। थर्टी नाइन नंबर अभी फिर से आएगा, पहले हम आएगा वही देख लेते हैं। थर्टी नाइन वाला सेम क्वेश्चन ये भी है, फोर्टी वन वाला, तो फिर से सिखाते हैं जिससे आप सीखो और स्पीड बन जाती है प्रैक्टिस करने से। देखो तीन वर्ष में कोई पैसा four nine six double zero हो जाएगा और फाइव ईयर में वही पैसा फाइव सिक्स ट्रिपल जीरो हो जाएगा, यानी छप्पन हजार में इसको घटाओगे तो 6400 मुझे समझ में आ रहा है, यानी दो बरस में इसका अंतर टू ईयर होगा और 6400 रुपए। तीन बरस में अंतर, सीधी सी बात है छियानवे सौ, वही चीज आ गई। तो प्रिंसिपल कुछ होगा, उसमें थर्टी, तीन साल का ब्याज जुड़ के नाइन्टी सिक्स हंड्रेड तो ये आएगा, यानी प्रिंसिपल हो गया चालीस हजार। फिर से एक साल का ब्याज आपका बत्तीस सौ हो जाएगा, तो बत्तीस सौ ब्याज मिलेगा, किस पे मिलेगा, चालीस हजार पे मिलेगा, इंटू हंड्रेड, दो जीरो दो जीरो दो जीरो दो जीरो, यानी आठ परसेंट इस पे क्या इंटरेस्ट आया। अब हमसे कह रहा दो परसेंट एक्स्ट्रा हो जाए तो आठ की जगह अब नया वाला इंटरेस्ट दस परसेंट, तो राशि कितने वर्ष में दुगनी हो जाएगी, एक बरस में राशि दस परसेंट बढ़ जाती है, तो दो गुनी यानी हंड्रेड परसेंट, दस का इधर दस का इधर, यानी दस वर्षों में राशि अपने आप का दो गुना हो जाएगा। Ten is the right answer. दस बरस में वह राशि अपने आप का दो गुना हो जाएगा। उम्मीद है क्लियर हो गया होगा। पहले इकतालीस बताया फिर चालीस बता रहा है। ध्यान देना, वैसे तो ऐसा ही क्वेश्चन आसान होते हैं फॉर्मूला बेस्ड, पर जब प्रैक्टिस करोगे लेटेस्ट में तो आपको अच्छे क्वेश्चंस मिलते हैं। एक निश्चित राशि पर साधारण ब्याज उस राशि का एक आठ है, यानी एक बटा आठ है। यानी यहां सिंपल सा आप फॉर्मूले पे आओ जिससे गलत ना हो, S I is equal to P R T by hundred. अगर प्रिंसिपल पी है तो उसका ब्याज पी बाई एट होगा अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन. जब वर्षों की संख्या प्रति वर्ष की दर प्रतिशत के आधे के बराबर है, देख रहे हो, when the number of years is equal to half of the rate, यानी रेट तो आर है लेकिन टाइम आर बाई टू हो जाए, टाइम भी R by two according to the question. चलो भाई करते हैं, इससे इसकी बलि दी, इससे ये चार बार में, चार से ये गया पच्चीस बार में, यानी रेट आ गया पांच परसेंट। फिर आगे भी कुछ बोलेगा, कहता आठ वर्षों के लिए समान साधारण ब्याज की दर से पंद्रह हजार पे एसआई निकालो, तो आठ बरस और रेट ये है, तो रेट इंटू टाइम का गुणा कर लो, यानी पंद्रह हजार का आठ पॉइंट चालीस percent is the right answer. दो जीरो की बलि दीजिए, पंद्रह चौकू साठ और दो zero, six thousand is the right answer. Question number चालीस का आंसर छह हजार आएगा। यही मेरे दोस्त इसका आंसर होगा। क्लियर? चालीस के बाद इकतालीस नंबर बता चुके हैं, बयालीस नंबर देखिए।
है तो उसी टाइप पे, पर वो समथिंग डिफरेंट है। कहता है एक निश्चित राशि पर साधारण ब्याज का एक चौथाई है, देख रहे हैं, यानी यहाँ पर भी सिंपल सी S I is equal to P R T by hundred, यानी पी एस ए एस आई एक चौथाई यानी पी बाई फोर। प्रतिवर्ष ब्याज दर, प्रतिवर्ष ब्याज की संख्या, प्रति प्रतिवर्ष ब्याज दर प्रतिशत वर्षों की संख्या का चार गुना, यानी दया यहाँ खेल गया। जो ये रेट है ना, ये फोर टी के बराबर है, यानी फोर टी इंटू टी, जैसा बोले वैसा करो, एक्स्ट्रा मत लगाओ। सौ बटा सोलह, दस बटा चार, ये हमारा टाइम आ गया। अगर दया हमको रेट चाहिए होगा, रेट, तो वो फोर टी के बराबर, रेट आया टेन परसेंट, समझ गए ना? बोलो बोलो, टेल टेल। यदि ब्याज की दर दो परसेंट अधिक हो जाती, दस से अब बारह परसेंट हो जाती, तीन वर्ष के लिए पांच हजार पर साधारण ब्याज। अब रेट इंटू टाइम कर लो, रेट ये है, टाइम ये है, तो छत्तीस परसेंट चाहिए पांच हजार का। पांच हजार का छत्तीस परसेंटेज, परसेंटेज दो जीरो खा गया, छत्तीस पंजा एक सौ अस्सी और एक जीरो, यानी अठारह सौ इज द राइट आंसर। इस क्वेश्चन का आंसर 42 का मेरे दोस्त अठारह सौ आएगा। बहुत स्मूथ वे में आपको ये क्वेश्चन बताया गया, बोलो हाँ। देखो एसआई में आपके पास यही फॉर्मूला है, SI is equal to PRT by hundred, पर सीआई का भी ज्ञान होना चाहिए क्योंकि दोनों चीजों को भी एप्लीकेबल करता है, एसआई माइनस सीआई, ठीक है। और बेहतरीन सीखिए क्योंकि अब डबल कोडेड क्वेश्चन आते हैं, जो बड़े क्वेश्चन आते हैं बच्चा छोड़ देता है, नहीं करना चाहिए, ओरल नहीं, थोड़ा सीखो। अब जैसे यहां एक कैलकुलेशन दे दी, तो अब ये कैलकुलेशन देने के बाद बच्चा क्या कहेगा, पेपर डिफिकल्ट आया, डिफिकल्ट। अरे कैलकुलेशन में जूझो पेपर में जाकर, किसने मना किया है? है क्वेश्चन में कैलकुलेशन तो बताओ क्या कर लेगा टीचर, कुछ नहीं कर पाएगा। आपको मेहनत करनी। यदि सीमा एक खाते में सत्रह हजार छह सौ पचास का निवेश करती है, साढ़े आठ परसेंट का साधारण ब्याज मिलता है, पांच वर्ष के बाद उसके पास राशि। इन जनरल आपको बता दे करना क्या है, प्रिंसिपल अपने आप में हंड्रेड परसेंट जो कि सीमा के खाते में सत्रह हजार छह सौ पचास है, साढ़े आठ परसेंट पांच साल, यानी इन दोनों का इंटू किया तो बयालीस पॉइंट पांच परसेंट, यानी आपको सिर्फ एक सौ बयालीस पॉइंट पांच परसेंट की वैल्यू निकालनी है, बस ये मेहनत है।
ये मेहनत है, और ये जो कर लेगा वही बात। अब बताओ इसमें क्या, इसमें तो आपसे इंटू ही तो कराएगा, इसको करना पड़ेगा। आप सोचो कि नहीं करेंगे तो कैसे नहीं करेंगे, छोड़ेगा ही नहीं। सीमा ने खाते में 17,650 जमा किया साढ़े आठ परसेंट के साथ पांच साल के लिए, तो इसका गुणा कर लो, साढ़े बयालीस परसेंट ब्याज यानी एक सौ बयालीस पॉइंट पांच परसेंट की वैल्यू चाहिए। अब यहां आपसे जुझवाएगा कैलकुलेशन, तो अब आप चाहो तो कैलकुलेशन करो मेरे साथ बैठ के भाई। देखो अगर मैं एक परसेंट की वैल्यू देखूं तो one seven six point five हो जाएगा, सौ से यहां भाग दो ये, और हमें ये चाहिए तो एक सौ बयालीस, बस इसका गुणा करना है, बस दया इसका गुणा करना है। चलो करते हैं गुणा। दोस्तों ये चार और चार डिजिट का गुणा करवाना चाहता है। पूरे क्वेश्चन में आपसे फोर एंड फोर डिजिट का मल्टीप्लिकेशन पूछ लिया। देखो यहां आप दिमाग भी नहीं लगा सकते हो, नहीं दुनिया भर का लोग नहीं, वो क्या कहते हैं डिजिटल सम दुनिया, ये निकटतम मान बोल रहा है। यहां दशमलव के बाद दो डिजिट आएगी, किसी में दशमलव नहीं, यानी वो चाहता है कि ये कैलकुलेशन करो। मैं इसको कई तरीके से कर सकता हूं, पर मैं आज सोच रहा हूं आपको चार और चार डिजिट का इंटू ही बता दूं, मुद्दा ही खत्म, हाँ, करके भी दिखा देंगे। देखो आपको हम मल्टीप्लिकेशन ही सिखा देते हैं। इन जनरल अगर दो और दो डिजिट का इंटू करना है तो एरो ये होता है, तीन और तीन डिजिट का इंटू करना है एरो ये होता है, और चार और चार डिजिट का इंटू करना है, समझो एरो को देखना, एरो को ये एरो होता है। मैं एक दो एग्जांपल से, मान लो आपको करना है, मान लो बड़ी सिंपल सी वैल्यू तेईस गुणे बयालीस का इंटू करना है, पहले समझो सस्ता वाला ये एरो मेथड। तो आपको करना क्या है, जैसे ये तीन दूना छह ऐसे स्ट्रेट लाइन, फिर क्रॉस आ चार चार तेरह बारह, सोलह हो गया भाई, बारह चार सोलह हासिल एक, चार दूना आठ और एक नौ, नाइन सिक्स सिक्स आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये हो गया। अब मान लो तीन तीन डिजिट का इंटू करना, सस्ती वैल्यू लिख दे रहे टू थ्री वन और वन टू थ्री लिख दे रहे, सस्ती वैल्यू। स्ट्रेट लाइन तीन एक कम तीन हासिल कछु नहीं, क्रॉस तीन त्रिका नौ दो ग्यारह हासिल एक, ऐसे क्रॉस छह सात सात छह तेरह एक चौदह हासिल एक, क्रॉस चार तीन सात एक आठ हासिल कछु नहीं, ये दो, ये इसका इंटू हुआ, समझ रहे ना। और चार और चार डिजिट का इंटू अभी हम यही वाला कर देते हैं, एक सत्रह पैंसठ बयालीस पच्चीस, सत्रह पैंसठ बयालीस पच्चीस। ये हम आपको सिखा रहे हैं, ये आपको कोई सिखाने नहीं बैठेगा, आपको सीखना चाहिए। अब देखो फोर एंड फोर डिजिट पहले माइंड में ये आना चाहिए, ऐसे पांच का पांच में पच्चीस दो हासिल, फिर ये क्रॉस तो ये तीस हो गया, दस चालीस दो बयालीस चार हासिल। फिर ये माइंड में चलना चाहिए, सात पना पैंतीस, सात पना पैंतीस, पांच दूना दस पैंतालीस, पैंतालीस और बारह सत्तावन, पैंतालीस बारह सत्तावन और चार इकसठ, छह हासिल। ये ये दिमाग। फिर ऐसे ये चीज बच्चा कम समझ पाता है, इसका यहां, इसका यहां, फिर ऐसे, समझ गए ना। पांच बीस पच्चीस, पच्चीस अलग कर लो। अब देखो ये चौदह हो गया, ये बारह, चौदह बारह हमारा होता है कितना, चौदह बारह छब्बीस, छब्बीस और पच्चीस इक्यावन, इक्यावन छह सत्तावन, पांच हासिल, इक्यावन छह सत्तावन पांच हासिल। एक बार मैं देख लूं कुछ गड़बड़ तो नहीं किया। पांच बीस पच्चीस हो गया, चौदह चौदह और बारह छब्बीस हो गया, चौदह बारह छब्बीस, छब्बीस, कुछ गड़बड़ किया मैंने एक बार, ये बयालीस पच्चीस गलत लिखा होगा, चौदह पच्चीस है, देख रहे हो, वो इंटू सही कर रहा हूं मैं, एक्चुअल में ऑप्शंस नहीं मैच कर रहा था, मैं पीछे ऑप्शन देखने गया था तो फिर मालूम चला कि जो हम इंटू करा रहे हैं वो <laughs> चौदह पच्चीस का करना था और हम कोई और वैल्यू लिख रहे थे। ऑप्शंस भी तो मैच करना चाहिए। चौदह पच्चीस से इंटू करना है, फिर से सीखेंगे मेरे दोस्त। देखो जो सिखा रहे थे वो बिल्कुल सही सिखा रहे थे, पर जो हमें मल्टीप्लाई करना था उधर का हम बस करके खत्म करना चाहते हैं। पांच का पच्चीस दो हासिल, तीस दस चालीस इकतालीस बयालीस दो हा, चार हासिल, क्रॉस सात पना पैंतीस, पैंतीस और बीस पचपन, पैंतीस पैंतीस बीस पचपन, पचपन बारह सिक्सटी सेवन, सिक्सटी सेवन और चार सेवेंटी वन, सात हासिल। अब ये पांच पांच दस, पांच पांच दस, चौदह और चौबीस, चौदह और चौबीस अड़तीस, दस अड़तालीस, अड़तालीस और सात, अड़तालीस और सात पचपन। अब इसके बाद ऐसा क्रॉस आएगा, दो छह दो आठ और अट्ठाईस, सात चौक अट्ठाईस, आठ और अट्ठाईस छत्तीस, छत्तीस और पांच, छत्तीस और पांच इकतालीस, चार हासिल, ये क्रॉस आएगा, चार सात, सात चार ग्यारह, ग्यारह और चार पंद्रह हासिल एक, एक एक, और यहां दशमलव था, यहां था तो यहां हो जाएगा two five one five one point two five, यानी two five one five one five two five, नहीं वन फाइव वन पॉइंट टू, ये इसका आंसर है। ईमानदारी से पहला आ रहा है, ठीक है। तो 43 का मेरे दोस्त यही आंसर हो जाएगा। अब सर हम नहीं सीखेंगे 4 और 4 डिजिट का। देखो एक चीज समझो, जब ये अप्रॉक्स का क्वेश्चन आएगा ना, आपको करना चाहिए, एक इंटू को करना चाहिए। और जब ये इंटू कर रहे हो ना तो आप थोड़ा सा सीखो मेरे भाई, कभी कभार एक डिफिकल्ट डालेगा या तो छोड़ोगे। अब देखो क्वेश्चन में कुछ नहीं करवाना चाहता, अब मान लो पेपर में बस इतना ही आ जाता 765 और 1425 का गुणा करना, तो क्या छोड़ देते क्या? आप ईमानदारी से बताओ, क्या छोड़ देते क्या? करना पड़ता। और उसकी ट्रिक आप 4 डिजिट का मल्टीप्लिकेशन कई बार प्रैक्टिस कीजिए, आसान लगेगा। मैं जानबूझ के इतना धीरे करवाया, वरना हम भी तेज कराने में सक्षम है, समझ गए ना। सीखो। 44 करा दिया था मैंने थोड़ी देर पहले, जब पहला क्वेश्चन आया था आज का 33 नंबर, तभी हमने 44 कराया, पहला या दूसरा जो भी आया। 45, एक धनराशि पर 10% की दर से 4 वर्ष का साधारण ब्याज इतना है, उसी राशि पर समान अवधि के लिए समान ब्याज दर पर क्या होगी जब ब्याज वार्षिक रूप से हो। देखो इसने इंग्लिश में जब पढ़ोगे तो आप देखोगे कंपाउंडेड एनुअली बोला गया, ठीक है, यानी 10% 4 साल यानी 40% रेट ऑफ इंटरेस्ट बराबर 3200 के। तो इसमें 80 का गुणा होगा, अगर प्रिंसिपल निकालना है 100%, 80 का गुणा करोगे 8000 प्रिंसिपल होगा, यानी प्रिंसिपल 8000 हो गया हमारे लिए। अब क्या करना है, यहां सीआई निकालना है। क्या निकालना है? सीआई। एक सेकंड मेरे भाई, एक second. Simple interest on a sum of 10% 4 year 32, आठ चौका बत्तीस, ठीक है। What will be the amount of the same sum for the same period at the same rate? देखो यहां हमें अमाउंट बोला गया है, यानी मिश्र धन निकालना है। क्या निकालना है? मिश्र धन निकालना है। ध्यान दो, तो इसका 10% निकाल लो 4 साल के लिए अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन। वो आपसे 10% निकलवाना चाहता है 4 साल के लिए।
और सीआई, ठीक है मेरे भाई, जूझेंगे भाई और क्या। आठ सौ अस्सी आठ दशमलव चार साल, four is to six is to four is to one का रेशियो, यानी आठ हजार जो प्रिंसिपल है, आठ चौक बत्तीस सौ जोड़ेंगे, आठ छंग अड़तालीस, चार सौ अस्सी जोड़ेंगे, आठ चौक बत्तीस जोड़ेंगे दशमलव आठ, ईमानदारी तो आठ तीन ग्यारह, चार दो छः एक सात तीन, ऐसे रहेगा, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह हजार सात सौ बारह रुपये अस्सी पैसे, ग्यारह हजार सात सौ बारह रुपये अस्सी पैसे इज द राइट आंसर। ये है इसका। सीआई में भी ऐसे क्वेश्चन आपने देखे होंगे, पहले एसआई बोलता है फिर उसका सीआई निकालता है, सेम चीज यहां पर भी उसने किया है मेरे भाई, ठीक है। आजकल ये नया ट्रेंड चला है कि पहले <laughs> प्रिंसिपल निकालो अब एसआई की कंडीशन से, देन आप सीआई निकालो, ठीक है। और यहाँ अमाउंट पूछा गया है, इंग्लिश में सही से पढ़ो, what will be the amount of the same sum for same money, यहाँ अमाउंट पूछा गया है। मिश्रधन राशि की राशि, ठीक है, राशि की राशि, ये फेमस क्वेश्चन है, जमाने से आ रहा है, वैरायटी ऑफ द क्वेश्चन में पढ़ा भी होगा। कहता है अनिल ने पांच हजार की राशि दस वर्षों के लिए साधारण ब्याज पर निवेश किया, दो वर्षों में छह परसेंट तो छह दूनी बारह हो गया, फिर अगले दो वर्ष में आठ तो आठ दूनी सोलह हो गया, और चार वर्ष के बाद रेट दस था, टोटल दस महीने थे, टोटल दस साल थे, तो चार साल बीत गए तो बचे छह साल, तो यहां छह का गुणा करोगे साठ परसेंट हो गया, और यही ओवरऑल ये कितना हो गया, इसको जोड़ो अट्ठासी परसेंट हो गया, पूरा जोड़ोगे अट्ठासी परसेंट। तो दस वर्षों के अंत में कितना ब्याज मिलेगा, कौन सी राशि थी पांच हजार का सीधे अट्ठासी परसेंट निकाल दो, दो जीरो बलि मांगेगा, गुणा करो, जीरो ऐसे आठ पांच चालीस, चार हासिल, चालीस चार चवालीस, चवालीस सौ इज द राइट आंसर। इस क्वेश्चन का आंसर फोर्टी फोर हंड्रेड आएगा। This is the right answer of this question. Clear है? तो हमेशा याद रखो आपके कॉन्सेप्ट बेहतर होने। एसआई में सिंपल सा फॉर्मूला लगता है, SI is equal to PRT by hundred, ठीक है। छियालीस के बाद सैंतालीस नंबर, फोर्टी कहता है हमसे नब्बे हजार रुपए की राशि पांच परसेंट साधारण ब्याज पर चार साल के लिए उधार ली गई। वह इसे साधारण ब्याज पर चार वर्ष के लिए सात परसेंट की दर से उधार देता है। उसका लाभ, अरे पहले पांच परसेंट में लाया, सात परसेंट पे दिया, यानी दो परसेंट एक साल में कमाया। तो चार साल में कितना, एक साल में दो परसेंट तो चार साल में आठ परसेंट, एक साल में दो परसेंट तो चार साल में आठ परसेंट। ये नब्बे हजार का सिर्फ आठ परसेंट निकालो, नौ अट्ठे बहत्तर सौ is the right answer, seventy two hundred is the right answer, this is the right answer. Clear है? बोलो हाँ। ठीक है, फोर्टी सेवन के बाद फोर्टी एट नंबर क्वेश्चन। यदि ए द्वारा, यदि ए द्वारा दस परसेंट की दर से तीन वर्षों के लिए नाइन्टी वन हंड्रेड का निवेश करके प्राप्त की गई राशि कॉमा साधारण ब्याज पर बी द्वारा आठ परसेंट की दर से पांच साल के लिए एक निश्चित राशि का निवेश करके प्राप्त राशि के बराबर है। साधारण ब्याज पर, ठीक है, अब कह रहा नब्बे परसेंट बताओ, बड़ा पेशेंस रखो यहां, यहां पेशेंस की जरूरत है। दस परसेंट के हिसाब से तीन वर्ष का यानी तीस परसेंट उसको ब्याज मिला, ठीक है। नाइन्टी वन की राशि तो ninety one hundred into one thirty percent, ठीक है भाई, अमाउंट का खेला है ना कि दोनों का अमाउंट बराबर हो गया। अब पहले का प्रिंसिपल नाइन्टी वन हंड्रेड है और दस परसेंट के हिसाब से तीन साल यानी तीस परसेंट बढ़ा तो एक सौ तीस परसेंट का खेला होगा। दूसरे का प्रिंसिपल मालूम ही नहीं का है, पर आठ परसेंट के हिसाब से पांच साल आठ पांच चालीस और सौ जोड़ दो एक सौ चालीस परसेंट के बराबर, तभी दोनों के मिश्र धन क्या होंगे, बराबर होंगे। अब कैलकुलेशन है, बलि मांगता है तुरंत ही परसेंटेज दे दी बलि, जीरो से जीरो काटा, चौदह से सात से ये दो बार, सात से ये जाएगा तेरह बार, तेरह बार में जाएगा, सात से ये तेरह बार में जाएगा। तो अगर मैं प्रिंसिपल की बात करूं तो तेरह सौ गुणा तेरह बटा दो, हमसे कहता है साधारण ब्याज पर बी द्वारा निवेश की गई राशि का नब्बे परसेंट, यानी हमें नब्बे बटा सौ चाहिए। चलो भाई ये हमसे चाहता है नब्बे बटा सौ, बलि देते हैं, दो जीरो से दो जीरो की बलि दी, दशमलव में आ रहा है मेरा, दशमलव में आ रहा है शायद इसको लाओ।
दया दया, तेरह सत्ते इक्यानवे नहीं आएगा, दशमलव नहीं आएगा। दो से ये पैंसठ बार में जाएगा। अब मुझे पैंसठ गुणे तेरह गुणे नौ करना है बस, पैंसठ गुणे तेरह गुणे नौ। ऑप्शन में देखो नौ का मल्टीपल है, ये नहीं है नौ का मल्टीपल, ये भी नौ का मल्टीपल नहीं है, डिजिटल सम देखोगे ये भी नहीं है, फिर ये होगा सात छः तेरह पाँच, और लास्ट में यूनिट प्लेस में पांच ही आ रहा है, यानी श्योरिटी है आंसर छिहत्तर सौ पांच होने की। The right answer of this question छिहत्तर सौ पांच। डिजिटल सम देख लीजिए पहला, दूसरा यूनिट प्लेस देख लीजिए, पांच का मल्टीपल तो ऑड में ही हो रहा है, तेरह नौ ऑड होता है। तीसरा नौ वाला सम वाला, नौ से डिविजिबिलिटी, नौ से डिविजिबिलिटी क्या होती है समझ गए ना, नौ से डिविजिबिलिटी है सभी जानते हैं, सभी अंकों का योग नौ से विभाजित होना चाहिए। क्लियर है? बोलो देवताओं हाँ। और रेटिंग एटिंग बढ़ाओ मेरे भाई प्रकाश अवस्थी ऐप की, पांच सितारा। ध्यान दो, साधारण ब्याज पर चार वर्ष में छह हजार, सात वर्ष में इतना, तो योग क्या है? <laughs> The sum is a sum of money at simple interest six thousand four year इतना, सेम रेट, तो प्रिंसिपल हमसे चाहता है, कोई दिक्कत नहीं। शुरुआत में भी हमने देखा था चार बरस में कोई पैसा छह हजार हो जाता है और सात बरस में वही पैसा सिक्स सेवन फाइव जीरो हो जाता है, यानी तीन वर्ष में वो पैसा सात सौ पचास का इंटरेस्ट मिलेगा। अगर मैं चार बरस की बात करूं तो हजार रुपए इंटरेस्ट मिलेगा। प्रिंसिपल कुछ होगा, उसमें हजार जोड़ने पर छह हजार आएगा, that means principal पांच हजार। This is the right answer. उनचास का पचास नंबर कैलकुलेशन, जी हाँ करेंगे सर, तो मासूम सा हूं। देखो कहता है चौरासी सौ की राशि एक निश्चित समय पर इतने रेट से इतना हो जाती है, दस हजार आठ सौ की राशि समान दर पर समान। इसका तरीका आप प्रकाश कॉन्सेप्ट ही समझो। बढ़िया क्वेश्चन है, पांच सितारा, हम कोई कैलकुलेशन नहीं। देखो सभी में रेट और कांस्टेंट दोनों में सेम है, यानी चौरासी सौ रुपए लगाते हो आपका पैसा ग्यारह हजार छियालीस हो जाता है। तो आप कह रहा है चौरासी सौ की जगह आप दस हजार आठ सौ लगा दो, तो रेट और टाइम दोनों में सेम है, तो कोई दिक्कत ही नहीं, वो तो कांस्टेंट हो गया ना। जैसे अब कहीं पैसा लगा रहे हो, जैसे भाव चल रहा है एक का दो, एक का दो, आप दस रुपए लगाओगे तो बीस मिलेंगे, समझ गए ना, बीस लगाओगे तो चालीस मिलेंगे। तो रेट और टाइम तो फिक्स कर दिया ना आपका। तो चौरासी सौ लगा रहे हो, रेट और टाइम दोनों में सेम है, तो ना एट पॉइंट सेवन फाइव का प्रयोग करो ना समय का प्रयोग करो, कोई जरूरत नहीं। चौरासी सौ लगाया तो ये मिलता है, तो दस हजार आठ सौ लगाएंगे तो कितना मिलेगा, काटो काटो कटेगा दया।
दो जीरो दो जीरो, बारह सत्ते बारह नवैया, सात बराबर दिस वन तो नौ बराबर किस वन, ठीक है, समझ गए ना। पहले वो निकालो, सात से भाग दो, सात इक्कम सात, अब ये तीस आया ना, नहीं चालीस, सात पना पैंतीस, चौवन, सात के पाड़े में चौवन नहीं आता, उनचास आता है, सात सत्ते उनचास, आठ सत्ते छप्पन, एक बार उल्टा कर लेते हैं, आठ सत्ते छप्पन, आठ सत्ते छप्पन, पाँच हासिल, सात पना पैंतीस, सात सत्ते उनचास और पाँच चार, पाँच हासिल, यही होगा मेरे पास, सत्ते, ठीक है। नौ का गुणा, बस पंद्रह सौ अठहत्तर में नौ का गुणा कर लो, नौ अट्ठे बहत्तर, सात हासिल, नौ सत्ते तिरसठ, तिरसठ सात जीरो आया, तिरसठ साठ सत्तर, फिर सात हो गया, पंद्रह नौया एक सौ पैंतीस और सात एक सौ बयालीस, चौदह। साधारण ब्याज पूछा मेरे दोस्त, पेशेंस रखना। दस हजार आठ सौ प्रिंसिपल है और हमारा चौदह हजार दो सौ दो आया, घटाओ, दो ऐसे आएगा, जीरो ऐसे आएगा, बारह में से आठ गया चार आएगा, तेरह में से दस गया तीन, चौंतीस सौ दो। चलो है दया, this is the right answer, यानी पचास का आंसर चौंतीस सौ दो आएगा। एक बेहतरीन क्वेश्चन है ये। और अगर 8.75 का कहीं गुणा और इंटू करने बैठ गए ना, जिंदगी खराब कर देगा, ठीक है, यानी पेपर इतना कैलकुलेटिव हो जाएगा, कहोगे वाई दिस क्वेश्चन, समझ रहे हो ना। That is called Prakash process. ये सिंपल सा क्वेश्चन है, थोड़ी सी कैलकुलेशन कराने की इच्छा है इसकी। ये, ये हिंदी में गड़बड़ कर दिया है, ये जो पचास ऐसे लिखा ना दया, ये पचास दो सौ पचास है, असली बात ये है। कहता पचास दो सौ पचास को दो भागों में इस प्रकार विभाजित किया गया कि पहले भाग का इतने वर्षों के लिए, देखो जब भी ऐसा है तो अब ये दो भाग है, एक एक्स और एक वाई। एक्स साढ़े सात बरस का मतलब पंद्रह बटा दो, आठ का चौबीस, पच्चीस बटा तीन परसेंट की दर से साधारण ब्याज। दूसरा भाग वाई है, पांच का बीस एक इक्कीस बटा चार, आठ परसेंट के हिसाब से पांच बटा दो गुना, यानी ये वैल्यू अब क्या दया बराबर हो जाएगी। कैलकुलेट करो, परसेंटेज से परसेंटेज हटाओ, चार दूना आठ गया, तीन से पांच बार, पांच से पांच गया, एक्स अपॉन वाई, ये दो इक्कीस में जाएगा, बयालीस बटा पच्चीस आ गया, बयालीस बटा पच्चीस आ गया। तो कहता है दोनों भागों के बीच का अंतर क्या है, यानी हमें डिफरेंस चाहिए, सत्रह यूनिट की वैल्यू ये हमें चाहिए। दोस्तों देखा ये जाए कि बयालीस और पच्चीस सिक्सटी सेवन होता है, सिक्सटी सेवन यूनिट की वैल्यू five zero two five zero. अब इसको भाग देना ही पड़ेगा, ईमानदारी से भाग दो सभी लोग, सिक्सटी सेवन से भाग दो, क्या करें भाई, देना तो पड़ेगा। पचास दो सौ पचास में सिक्सटी सेवन से भाग दो। अब इतना तो मुझे रटा नहीं कि ये लिख दे, कह दो हाँ, सात सात छन सात सत्ते उनचास, चार हासिल, बयालीस और चार छियालीस, ये तीन आया, ये भी तीन आया, पांच, साढ़े सात सौ बार में गया, यानी साढ़े सात सौ का गुणा हो जाएगा। तो हमें सत्रह की वैल्यू चाहिए, साढ़े सात सौ गुणा कर लो बस, जीरो ऐसे सत्रह पच्चीस कुछ ना कुछ होता ही होगा, पिचासी आठ हासिल, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस, एक सौ उन्नीस और आठ जोड़ लो, बारह हजार सात सौ पचास is the right answer of this question. तो बोलो हाँ प्यारे दोस्तों, धीरे धीरे करके सब कुछ कंप्लीट कराया जा रहा है, आपको पेशेंस रखना है, हर एक टॉपिक पूर्णतः कंप्लीट होगा, ठीक है। बढ़िया से पढ़िए, प्यार से सीखिए। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।